सो है गाइस, कैसे हैं आप सब? होप करता हूँ आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो फाइनली यहाँ पर jkbopee की तरफ से admission relate first notification of 2020 यहाँ पर आप देख सकते हो। Regarding BE BTech engineering courses जो हैं उनके लिए यहाँ पर एडमिशन नोटिफिकेशन निकल चुकी है jkbopee की तरफ से regarding common entrance test and यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म्स भी निकल चुके हैं, उसकी डेट आ चुकी है। सब कुछ हम डिस्कस करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए, तो एंड तक ज़रूर देखना। यहाँ पर jkbopee की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोट्स है, ऑफिशियल नोट्स है, यहाँ पर आप सब्जेक्ट देख सकते हो। Notification for common entrance test for admission to bachelor of engineering and technology courses session 2022। So ये फर्स्ट एडमिशन रिलेटेड नोटिफिकेशन है jkbopee की तरफ से regarding BE BTech engineering courses जो है उनके लिए common entrance test admission notification यहाँ पर आ चुकी हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म्स अब आपको सबमिट करने हैं, उसके बाद आपका सीईटी होगा और यहाँ पर फिर आपकी काउंसलिंग होगी और फिर काउंसलिंग में ही आपको कॉलेज एंड कोर्स अलॉट होगा, उसके बाद आपको एडमिशन करना है। सो यही प्रोसेस रहती है। तो अब जो फर्स्ट स्टेप है वो है ऑनलाइन application form आपको यहाँ पर सबमिट करना है। जो भी यूटी जम्मू एंड कश्मीर या यूटी लद्दाख से बिलोंग करते हैं, जो भी यहाँ पर सीईटी होगा, सीईटी इंजीनियरिंग जिसको आप कहते हो या jkcet जिसको आप कहते हो, जो यहाँ पर BE BTech engineering courses हैं, bachelor of engineering and technology courses जो हैं, जो भी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजेस हैं UT Jammu and Kashmir and UT Ladakh में सेशन 2022 के लिए। सो, सीधे ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे हम यहाँ पर बात करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है कि ऑनलाइन application form आप कब से यहाँ पर फिलअप करोगे। तो यहाँ पर आप डेट देख सकते हो, सेवनटीन्थ ऑफ मार्च से यहाँ पर आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करोगे और 7 अप्रैल आपकी लास्ट डेट है। और जो ऑनलाइन application form फ़ी है वो यहाँ पर बारह सौ रुपये हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो twelve hundred is the online application form fee. उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि इन्फॉर्मेशन ब्रोशर आप डाउनलोड करो, वहाँ पर सब कुछ डिटेल्ड, वहाँ पर सब कुछ एक एक पॉइंट आपको मिलेगा रिगार्डिंग सिलेबस, रिगार्डिंग सीईटी, सब कुछ वहाँ पर मिलेगा, रिगार्डिंग रिजर्वेशन पॉलिसी, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अभी यहाँ पर 2022 के लिए इन्फॉर्मेशन ब्रोशर नहीं अपलोड हुआ होगा, जब भी होता है हम आपके साथ वो भी डिस्कस करेंगे। Regarding syllabus and examination test is available on information brochure, वो भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर टेंटेटिव डेट दी गई है बाईस मई 2022, ओके, 22 मई 2022 यहाँ पर आप देख सकते हो एंट्रेंस टेस्ट डेट है, सीईटी डेट है। पिछले साल मेरिट के बेसिस पे हुआ था, उससे पहले भी मेरिट के बेसिस पे हुआ है, लेकिन यहाँ पर इस साल इन लोगों ने एंट्रेंस टेस्ट डेट भी बोली है, डेट इज़ 22 मई 2022। लेकिन मुझे लगता है इस साल भी मेरिट के बेस पे होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म्स नहीं आते हैं।
जितनी सीट्स हैं उससे कम ही APPLICATION FORMS आते हैं या उसी के बराबर अराउंड अप्रॉक्सीमेटली उतने ही APPLICATION FORMS आते हैं। फिर ये मेरिट के बेस पे लेते हैं, जो आपके ट्वेल्थ में परसेंटेज होती है उसी के बेस पे लेते हैं। लेकिन एंट्रेंस भी हो सकता है, इस साल बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि एंट्रेंस होगा। सो मेन पॉइंट है, APPLICATION FORM आप 17 मार्च से लेकर 7 अप्रैल तक फिलअप करोगे। बारह सौ रुपये APPLICATION FORM की डेट है। रिगार्डिंग सिलेबस आपको इन्फॉर्मेशन पे ब्रोशर पे सिलेबस मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि एंट्रेंस आपका मई में होगा, डेट इज़ 22 मई 2022। ओके, उसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अब eligibility criteria क्या है, कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट जो eligibility criteria है वो यही है कि अगर आप यूटी जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हो या यूटी लद्दाख से बिलोंग करते हो, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। जो यूटी जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं उनके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए, और जो यूटी लद्दाख से बिलोंग करते हैं उनकी जो एसटी सर्टिफिकेट होती है उसी को ट्रीट किया जाएगा एज देयर डोमिसाइल सर्टिफिकेट। और आपके पास यहाँ पर टेन प्लस टू होना चाहिए, मीन्स अगर आपने ट्वेल्थ किया है, ट्वेल्थ पास किया है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और आपके पास जो सब्जेक्ट्स होने चाहिए वो नॉन मेडिकल होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स यहाँ पर कंपलसरी होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स यानी नॉन मेडिकल होना चाहिए। या अगर आपका physics chemistry mathematics plus bio भी है, डेट इज़ पी सी एम बी भी अगर आपका है, P C M plus additional biology भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जो मेन थ्री सब्जेक्ट्स हैं वो फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स होना चाहिए। विथ एटलीस्ट 45% आपके मार्क्स होने चाहिए अगर आप ओपन मेरिट कैटेगरी से बिलोंग करते हो या सी डी पी कैटेगरी से बिलोंग करते हो या जे के पी एम कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपके पास 45% होनी चाहिए ट्वेल्थ में। और अगर आपकी रिजर्व कैटेगरी है like S C S T L C R B C D P J C D P नहीं, सी डी पी और जे के पी एम नहीं, और जो आपके पास यहाँ पर एस सी हैं, एस टी हैं, ए एल सी हैं, पी एस पी हैं, आर बी ए हैं, तो 40% आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए। और जो यहाँ पर अपियर होने जा रहे हैं ट्वेल्थ में या जिनका अभी एग्ज़ाम है, ओके, जिनका एग्ज़ाम है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन काउंसलिंग के टाइम उनके पास मार्कशीट होना चाहिए। अगर किसी बच्चे ने अभी ट्वेल्थ का एग्ज़ाम नहीं दिया है, अब उसका एग्ज़ाम है ट्वेल्थ के लिए, अभी उसका एग्ज़ाम है या चल रहा है या एक महीने के बाद है, तो जब काउंसलिंग होगी उसके टाइम, उस टाइम उसके पास मार्कशीट होना चाहिए ट्वेल्थ का, अभी अप्लाई कर सकते हैं।